Hey guys, welcome to StartFromScratch and today we are going to talk about colloquialism. So colloquialism को हम हिंदी में बोलते हैं बोलचाल की भाषा या बोलचाल का ढंग या बोलचाल की शैली। तो आज हम इस वीडियो में colloquialism के बारे में बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। Colloquialism का मतलब क्या होता है? Colloquialism वो भाषा होती है जिसमें कि हम इनफॉर्मल वर्ड यूज़ करते हैं। ओके, इनफॉर्मल मतलब जो फॉर्मल नहीं है, जो राइटिंग में यूज़ नहीं होते। जैसे कि देखो, a word or a phrase that is not formal or literary and is used in ordinary or familiar conversation means ऐसे शब्द या वाक्यांश जो औपचारिक या साहित्यिक न हो और जिनका उपयोग सामान्य वार्तालाप में किया जाता है। Familiar conversation means what? General conversation means सामान्य वार्तालाप, बोलचाल की भाषा। तो जो ऐसे वर्ड जो फॉर्मल नहीं है, जो लिटरेरी नहीं है और उनका प्रयोग हम सामान्य बोलचाल की भाषा में करते हैं। ओके, तो इंग्लिश में बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनका प्रयोग हम बोलचाल में करते हैं या बोलचाल की शैली में करते हैं, इसलिए हम इसको बोलते हैं चलती भाषा, मीन्स colloquialism. ओके, ना समझ में आया? जैसे एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, आपने बहुत सुना होगा चैट करते वक्त, वन्ना। वन्ना का मतलब क्या होता है? Want to, want to. Okay, gonna, gonna का मतलब होता है गोइंग टू। जैसे बोलते हैं ना, आई वन्ना, आई wanna do this work, मैं ये, I want to do this work, मैं ये काम करना चाहता हूँ। Gonna, I gonna gotta go now, ऐसे भी बोलता है। जैसे कि हो गया गोट्टा, तो गोट्टा का मीन्स होता है जाना है, got to go something, got to go. Okay, gotta go now. Gonna का मतलब होता है going to, I am gonna do this work, मैं ये काम करने जा रहा हूँ। Don't know, don't know का मीन्स होता है don't know, don't know मतलब नहीं मालूम। बज ऑफ, बज ऑफ का मतलब क्या होता है? Go away. तो ये ऐसे वर्ड्स हैं जो कि फॉर्मल राइटिंग में नहीं यूज़ होते हैं, सिर्फ बोलचाल की भाषा में यूज़ होते हैं, इसलिए इसको हम बोलचाल की भाषा या चलती चलती भाषा भी कहते हैं और इंग्लिश में इसी टर्म को हम रिफ़र करते हैं colloquialism. ओके, बेब हो गया। बेब का मतलब क्या होता है? A good looking young woman, जो कि एक जो गुड लुकिंग वुमन है, यंग है, उसको क्या रिफ़र करते हैं? बेब। हंक हो गया, जैसे हंक क्या है? An attractive man with a strong muscular body. Okay, chill out बहुत सुना होगा आपने, इसका मतलब होता है रिलैक्स और take it easy means relax करो या टेक इट ईजी। वैसे क्या हो गया इसका मतलब कि ठंडे हो जाओ। हब्बी, हब्बी बहुत सुना होगा, हब्बी हस्बैंड के लिए यूज़ करते हैं। हनी, हाय हनी ऐसे करके सुना होगा, तो ये स्वीट हार्ट के लिए यूज़ करते हैं।
तो ये सारे जो वर्ड्स हैं जो फॉर्मल राइटिंग में नहीं यूज़ होते हैं, जो लिटरेरी मीन्स साहित्य में नहीं यूज़ होते हैं, उसको हम बोलते हैं colloquialism. ओके, तो कुछ वर्ड्स देखते हैं colloquialism मीन्स उनको colloquialism की भाषा में क्या बोलते हैं और फॉर्मल इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सिंपल इंग्लिश में क्या बोलते हैं। जैसे कि अभी एक एग्जांपल देखो अब, I bought a lot of eats, मैंने बहुत सारे ईट्स खरीदे। ईट्स का मतलब यहाँ पे क्या है, a lot of food means I bought a lot of eats. This is in this term is referred in a colloquialism. ऐसे सेंटेंस जो होते हैं वो जनरल मीन्स फैमिलियर कन्वर्सेशन में यूज़ होते हैं बट लिटर राइटिंग में नहीं यूज़ होते हैं। तो I bought a lot of eats, lot of eats का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, लॉट ऑफ फूड, कि मैंने बहुत सारा खाना खरीदा। This is an A one party. अब ए वन का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, excellent party. So this is an A one party means this is an excellent party, means ये पार्टी बहुत अच्छी थी। नेक्स्ट है he is a big gun. Big gun means होता है बड़ी बंदूक, बट यहाँ पे इसका मीनिंग क्या होगा, an important person. Big gun कौन है, he is an he is a big gun means he is an an important person, कि वो बहुत ही महत्वपूर्ण आदमी है। ओके, देन हो गया एन एस प्लेयर और ड्राइवर। एस का मतलब यहाँ पे होता है जो किसी चीज़ में एक्सपर्ट है, फर्स्ट रेट का है, पहले नंबर का है, उसको हम बोलते हैं एस प्लेयर या एस ड्राइवर। तो मीन्स इसका मतलब क्या हो गया, एन एक्सपर्ट प्लेयर और फर्स्ट रेट प्लेयर और फर्स्ट रेट ड्राइवर और an expert driver. Ad lib, ad lib का फुल फॉर्म होता है, एक्चुअली एक लैटिन टर्म है और इसका मतलब होता है ad libitum, L I B I T U M. Meaning इसका होता है एट वंस प्लेजर और एज यू डिज़ायर, मीन्स आपकी खुशी से या आपकी इच्छा अनुसार, और in according in accordance with one's wishes, means कोई रोक नहीं है, एडलिब फुल लिबर्टी है आपको कुछ भी बोलने की। तो यहाँ पे क्या मतलब है इसका, विदाउट रिस्ट्रेंट मीन्स बिना रोक टोक के। रिस्ट्रेंट मीन्स वो क्या होता है, आपको कोई रोकता है तो बिना रोक टोक के, इसका मतलब हुआ एडलिब। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अब जैसे सुना होगा आपने adman, he is an adman. Adman का मतलब क्या होता है, अ कंपोजर ऑफ एडवर्टीजमेंट या एडवर्टाइजमेंट, जो मतलब एडवर्टीज या विज्ञापन, विज्ञापन को कंपोज करता है। विज्ञापन जो टीवी में एड, एड्स आते हैं तो उनको कंपोज करता है, उसको हम बोलते हैं एडमैन। देन है all time high and low. High and low का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, हाईएस्ट एंड लोवेस्ट लेवल। तो ये colloquialism में इनको क्या बोलते हैं और इनको हम सिंपल इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ये यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे हो गया एन एप, एप मीन्स क्या होता है, बंदर या मंकी। तो इसका मतलब क्या होगा, Colloquialism ये ऐप है, एन ऐप, ये colloquialism है, ये बोलचाल की भाषा में यूज़ होता है। इसका मतलब क्या है, आप किसी को बंदर या मंकी रिफर करते हो, क्यों? क्योंकि वो एक क्लमसी है, उसका बिहेवियर उस तरह का है, क्लमसी है, अनाड़ी है या एक्लेस है, आर्टलेस है, या जो उसका बिहेवियर है वो ऑकवर्ड आपको दिखता है। ओके, नेक्स्ट है एप्पल सॉस। एप्पल सॉस का मतलब होता है एप्पल मीन्स सेब हो गया, सॉस मीन्स हो गया चटनी, एप्पल की चटनी मीन्स यहाँ पे क्या है, नॉनसेंस मीन्स निरर्थक, जो बिना सेंस का है, और फ्लैटरी या बहुत सारे लोग जो चापलूसी करते हैं तो उसको भी हम बोलते हैं एप्पल सॉस। ओके, नेक्स्ट है आस्क फॉर ट्रबल मीन्स मुसीबत को जन्म के को पूछना, तो मीन्स इनवाइट ट्रबल मीन्स आप मुसीबत को निमंत्रित कर रहे हैं। समझ में आ गया। और देखते हैं ऑटो। ऑटो बहुत सुना होगा, जब ये ऑटो ड्राइवर को आप बुलाते हैं ऑटो, तो ऑटो का मतलब क्या होता है, automobile. Okay, to get the axe means कुल्हाड़ी लेना, इसका मतलब क्या हो गया, ये जैसे बोलते हैं अपने पैर पे कुल्हाड़ी लेना, means be dismissed from job means सेवा से हटा दिया जाना या खारिज कर देना, जो आपकी जॉब है वो खारिज कर दी गई है। टू बेबी ये एक वर्ब है, मीन्स बेबी कैसा होता है बच्चे को, तो ये नर्सिंग के लिए यूज़ होता है। To treat like a baby, किसी को एक बच्चे की जैसा ट्रीट करना। तो ये सारे जो वर्ड्स हैं ये colloquialism में यूज़ होते हैं और इनका मीनिंग ये जो है ये सिंपल इंग्लिश में है। To be in bad with, किसी के साथ में बुरा होना, means to be in disfavour, उसका मीन्स सपोर्ट नहीं करना, उसका फेवर नहीं करना। ओके, नन बोलते हैं कभी कभी कि कैसा लगा आपको ये कुछ भी खरीद के लाते हैं, not bad not so bad, मतलब इतना बुरा भी नहीं इतना अच्छा भी नहीं, तो मतलब सॉरी इतना बुरा भी नहीं है, और तो इसको क्या बोलेंगे, क्वाइट गुड, मीन्स ठीक ठाक है। ओके, और देखते हैं जैसे हो गया टू फील बैड, बुरा महसूस करना, बुरा महसूस करना, तो इसका मतलब हो गया टू फील सॉरी मीन्स दुखी महसूस करना, ये सिंपल इंग्लिश में इसका मीनिंग हुआ। अब ये है टू बी इन सूप और to be in hot water, means soup में होना या गर्म पानी में होना, तो मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि टू बी इन ट्रबल, मुसीबत में होना या परेशानी में होना। बेटर हाफ, बेटर हाफ किसको रिफ़र करते हैं, जो कि मतलब आपका आधा अच्छा है, तो वो वाइफ को रिफ़र करते हैं। हैंकी, हैंकी जो हैंडकरचीफ होती है, रुमाल होती है, उसको रिफ़र करते हैं। हैंकी पैंकी, हैंकी पैंकी होता है ट्रिकरी, मीन्स चालबाजी को या छल को या प्रवंचना को, तो ये इसको ट्रिकरी को हम हैंकी पैंकी शॉर्टकट में या colloquialism में बोलते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. If you find the video useful please like, subscribe and share and have a great day.